जैहिन फ्रेंड्स आप सबका स्वागते सिक्कू स्पोर्ट्स में तो आज मैं आपके लिए रेल्वे स्पोर्ट्स को उठा गुरूप D की एक नई वेकेंसी लेकर के आया हूँ जैसा इसके पहले अभी तक आपने जो देखी सारी गुरूप C की वेकेंसी थी आज जो हम देखने वाला है पहला नोटिफिकेशन निकला है गुरूप D के लिए 7 साल के बाद जो की इंट्रिगल कोच फैक्टरी चन्ने की तरफ से इन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया गया है और यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली इस फॉर्म की अपलाई करने की 13 मार्च 2017 शाम के 5 बज़े तक इनके ऑफिस में आपका फॉर्म बाई पोस्ट पहुँच जाना चाहिए ठीक है और गेम लिस्ट यहाँ देखेंगे फुटबॉल, बॉडी बिल्डिंग, कबड़ी, हॉक्की, क्रिकेट, वेट लिफ्टिंग, 6 गेम्स की प्लेयर ही इसमें अपलाई कर सकते है आल ओवर इंडिया से किसी भी स्टेट का स्रीप बॉइस, स्पोर्ट परसन अपलाई कर सकता है ट्रायल डेट आपकी रहने वाली है 28 से 29 मार्च और इसमें ट्रायल के लिए जाने के लिए आपको पहले फॉर्म फील करना होता है जिनका फॉर्म सही होता है अच्यूमेंट चेक करके आपको कॉल लेटर सेंड कर देते तब जा करके आप ट्रायल दे सकते है एलिजिबल कैंडिडेट का लिस्ट जो है आपका 21 मार्च को लग जाएगा वेबसाइट पे तो पूरा डीटेल में देखते है वेकेंसी पोजिशन क्या क्या है प्लेइंग पोजिशन क्या दिए जैसा फुटबॉल में फॉर्वड चाहिए सेंटर मिट फिल्डर चाहिए यहां पर में सेंटर बैक तीन वेकेंसी फुटबॉल के लिए बॉड़ी बिल्डिंग में दो वेकेंसी वेट कैटेगरी दिए 60 और 85 kg ठीक है कबड़ी के लिए यहां पर में आपको लेफ्ट कॉर्नर आल राउंडर और राइडर चाहिए ती सेंटर चाहिए तीन वेकेंसी है वेट लिफ्टिंग में आपको 5560 80 13 विकेंसी घेकर टोटल यहां पर मैं ग्रैंट वेकेंसी HO 15 के लिए तहत नोटीफिकिंशन जाली किया गया है एज लिमिट आपको यहां पर में लगनेवाली है 18-25 साल ठीक में में कोई झूटने मिलें यह सी स्ट केंडियेट को कॉलिफिकिशन आपको स्रिफ 10th पास चाहिए यह यह अधिया धॉज कर अधिय यह तो भी चलेगा यह 10 पास है तो भी चलेगा ऐसा नहीं है 10th प्लस आई पास है तो भी अपलाए कर सकते हैं ठीक सेलेक्शन प्रोसेस यह सारा कुछ इस वीडियो में बताऊंगा इंड में बताऊंगा सेलेक्शन प्रोसेस स्पोर्ट सर्चुमेंट क्या लगेंगे आपको यहां पर देखिए एटलिस थर्ड पोजिशन चाहिए आपके पास फेडरेशन कप में जैसा ग्रूप प्लेयर अपलाई कर सकता पार्टिसिपेशन वाला अभी तक ग्रूप सी में जो है सिर्फ मिरिट की मिरिट सर्टाफिकेट इलेज से थे तो यहां पर में होकी के ट्रॉफी के नाम दिये गए है ठीक है अगर आपने यूथ यह जूनियर नैशनल खेला है तो उसमें एटलि कर्टिसिपेशन का सर्टाफिकेट नहीं चलेगा और यहां पर आल इंडिया एंटर उनर्सिटी भी आपके पास एटलीस थर्ड पूजिशन चाहिए और क्रिकेट के लिए इन्हों ने यहां पर भी मेंशन किया अच्छे से कि आप पार्टिसिपेटिंग इन सीनियर अंडर 23 अंडर 19 ओल इंडिया सीनियर एंटर जोन चैंपेंशिप क्रिकेट के लिए अगर इसमें अगर आपने पार्टिसिपेशन के टूर्नामेंट्स में तो आप क्रिकेट का सर्टाफिकेट लगा करके यहां पर फर सकते हो ठीक है यहने क्रिकेट के लिए पार्टिसिपेशन का का certificate चलेगा अच्छे से बाकी इसके लिए junior participation नहीं चलेगा पहले group D में क्या होता था कि state medal का certificate accept होता था पर इन्हों ने इस बार norms में थोड़ा correction किया है sports norms में तो यहां पर हटा दिया state medal का तो पहले जो है state medal accept होता था पर अभी नहीं हो रहा है यहां आपर में किलियर इस notification में मेंशन किया कि at least senior national participation प्लियर अपलाई करेगा बाकी जो है बिरिट सर्टाफिकेट चलेगे स्कूल गें फेडरेशन आफ इंडिया का सर्टाफिकेट नहीं चलेगा और बाकी खेलो इंडिया यूद गेम्स होता इंडियन बॉडी बिल्डर्स फेडरेशन आफ इंडिया यह फेडरेशन का सर्टाफिकेट चलेगा बॉडी बिल्डिंग के लिए क्योंकि उनके इसमें दो तिन अगर आप प्राइवेट गेम से खिल रखा है तो हमरे चैनल को सब्सक्राइब भी मत करो आप क्योंकि यह आपको पूरा टाइम ही वेस्ट होगा और आपको यह समझ में नहीं आएंगा यह किस फेडरेशन की बात कर रहे क्या कर रहे तो इसलिए अगर आपने प्राइवेट स प्रिकेट एक्सेट भी नहीं होता आप फॉर्म वर होगे आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा फिर उससे आप मेरे को बोलोगा कि आर मैं आपका वीडियो देखके फॉर्म बढ़ता हो मगर मेरे को ट्रायल के लिए एक बीदिन नहीं बुलाते आप लेक लास्ट टाइम स्रि पॉर्म प्रिकेट में भी भहुश सारे क्रिकेट है टेनीस बाल क्रिकेट है फिर आलग-अलग क्रिकेट भी होते तो वह वाले सर्टफिक deben नहीं चलते जो बी-स के यह ट्रॉ evaluating करते हैं सीके दिन्टॉ helpie कोछ बिहार random回去 यह आपडिम्हकन वीजयह白 Dun ट्रोफी होते हैं इन में से किसी भी ट्रोफी में आपने पार्टिसिपेशन किया है वह ही सर्टाफिकेट यहां पर चलेंगे बाकी दूसरे टैनिस बॉल क्रिकेट का अगर आप लगाते हो तो फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा ठीक है बॉडी बिल्डिंग के लिए 2020 से लेकर के बारा फरवरी 2023 इनके बीच में जो टूर्नामेंट्स होए इस यहर के सर्टाफिकेट आपके एक्सेप्ट होगे 2019-18-17-16-15-14-12-11-10 वो सर्टाफिकेट एक्सेप्ट नहीं होने वाले ठीक है 14 2020 के बाद का सर्टाफिकेट एक्सेप्ट होगा ट्राइल यहां प चालिस में से आपको 25 लेना ही होता है 25 से कम पड़ गए तो आपको आगे के प्रोसेस में नहीं वेश्टे होई से भार कर दिया जाता है और पचास मार्क्स जो है आपके स्पोर्ट सच्विमेंट के होते हैं जैसा मेरे कौलिफिकेशन ट्राइल और स्पोर्ट से मिरिड बनती है फाइनल मिरिड यहां पर में कोई इंटर्विव नहीं होता है पर गेम का ज्यादा और स्पोर्ट सच्विमेंट के बेस पर ही मिरिड बनती है एजन्ट डलाल किसी कोच के चक्कर में मत बढ़िए मतरह करा दूंगा पैसे देदो डॉकुमेंट देदो यह बाद में हम कर देंगे यह कर देंगे कोई कुछ नहीं करता है यहां पर पूरा प्यूर्ली जो है ट्रायल और आपके स्पोर्ट सर्टेफिकेट ही काम करते दो चीज़ काम करती है आपकी स्कील और आपके सर्टेफिकेट बाकी किसी को कुछ बात नहीं करना है फाम भरिए बढ़ी आतरी किसे तयारी करिए ट्राइल की डेट का वेट करिए कॉल लेटर आएगा जाके ट्राइल दीजिए आपका प्रफॉर्मस अच्छा रहेगा आपकी अच्छी में अच्छी है तो हंड्रेड परसंट आपका लिस्ट में नाम आएगा वह बुले तो आएगा फ्री रुपय की या इंडियन पोस्टल ऑडर ले सकते हो ठीके पाफ्स रुपय फीज लगेंगी यू अरो बी सिट के लिए सफ्ट के लिए आपको दूसो 50 रुपय लगेंगी ठीक है सेके यस्ट के लिए माइनरीट्री के लिए 250 रुपय लगेंगी और यह फॉर्म में तो का कुछ है नहीं क्योंकि वो मंस के लिए विकेंसी है नहीं यह वाली हाउ टो अपलाय मैंने पहले बता है आपको आफलाइन फील करना है फॉर्म के साथ क्या डॉकुमेंट भेजने आपको आपके सारे एजूकेशन के सर्टाफिके 10 की 12 की ग्रैजुएशन सारा जितना कोपी फिर टेखनिकल को एजुकेशन आइडिया है आपके पास वो लगा यह बरत प्रूफ के लिए आप बर सर्टाफिकेट लगा सकते हो या आपकी 10 की माक्सित जिस पर डेट ऑप बर्थ होती है वो भी लगा सकते हो और यहां पर आपके पास स्कूल लीविंग सर्टिके लगा नहीं तो जो लास्ट यर आपने जो भी पड़ाई ख़तम किए ट्रांसपर शर्टाफिकेट वह लगा सकते हो फिर यहां पर में आपने यह सी स्टी गाड़ीट का जो रिखाना है अगर आप कास से बिलॉंग करते हो यह सी स्टी ओवी सी से तो वह भी लगाना है वह center government format में ठीक है जो form के अंदर में दिया होता है वो ही format में चाहिए और बाकी अगर आप departmentally candidate हो किसी डिपार्मेंट में काम करते हो government of India में already job प्यों form बर रहे हो तो यह नोसी लगाई है वो भी photocopy लगानी है ठीक है sports achievement लगाई है 2020 की बात का स्टेट मेंडल डिस्टिक मेंडल यस्जी फाई यह वो एंटर कॉलेज यह वो कुछ कचरा मत लगाई है उसमें जो भी है आपके national के certificate लगाई है ओल इंडिया एंटर उनिवर्शिटी की लगाई है या आपने international खेल रखाया तो उसका certificate लगाई है ठीक है जो चलते हैं वहीं को प्लेके बागु डिस्टिक का मेडल स्टेट मेडल स्टेट सेट पार्टिसंपेशन स्व फाई सब्याएं और गारो शॉल्मेंट लिखा रहना जरूरी है ठीके अपलीकेशन फॉर्द फौर्ट्स रिकूर्मेंट्पौर पोस्ट इन plateau वन ओपन अरोटाइजमेंट 2021 यह लिखा रहना चाहिए और यह पोगिए पोस्ट जो है आपको वाई और पोस्ट ही सेंड करना है ठीक है देखो यहां लिखा ए सेंड बाइ ओडिनरी पोस्ट ओनली तो और अपका फॉर्म जो हो जाएगा ठीक है प्रआवाट कुरिय पोस रे इंक्वरी है तो और कॉल कॉल पर बात भी कर सकते हो आप यह कमेंट करिए मैं कमेंट का भी आपको जरूर रिप्लै दूगा इसका लिंक जो है फॉर्म का मैंने डिस्क्रिप्शन भी आया जाकर के आप डाउनलोड करिए और वीडियो पुसंद आया तो वीडियो को भी लाइ आई है ताकि ने ने जो स्पोर्ट्स कोटा से अपडेट आती है सारी हम इस ग्रूप में सही समय पर देते बाकी भी वेकेंसिस आ रखी अगर आपका इसमें गेम नहीं है जैसा इंगम टेक्स का आ रहा है अभी बैंगलोर का है और आर्मी ओडिनेंस क्रॉप्स का है उसमें कोई भी फॉर्म देखिए आप ठीक है और बाकी अगर आपकी कोई भी कोईरी है तो आप कमेंट कर सकते हो थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो मिलूंगा आपको मैं इसी तरह एक नए वीडियो को साथ में